दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको 19 विंडोज़ के ऐसे यूजफुल रन कमांड में आपको बताऊंगा जिनका यूज करके आप अपने डेली रूटीन के Productivity को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, मेरा नाम है हिमांशु गुप्ता और आप देख रहे हैं Technical GuptaG। चलिए देरी न करते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहली जो कमांड है उसके लिए हम सबसे पहले चलते हैं रन पर। रन के लिए शॉर्टकट कमांड है विंडोज़ प्लस आर और यहाँ पर हम अपनी पहली कमांड को एग्जीक्यूट करेंगे जो कि है चेंज पीके। चेंज पीके जो कमांड है उससे आप अपने विंडोज़ की प्रोडक्ट की को चेंज कर सकते हैं या विंडोज़ को रीएक्टिवेट कर सकते हैं। यहाँ से चेंज करके आप अपने विंडोज़ की लाइसेंस की को यहाँ पर एंटर करके नेक्स्ट करने के बाद इसको आप चेंज कर पाएंगे। चलते हैं अपनी नेक्स्ट कमांड की ओर जो कि है करेक्टर मैप। तो विंडोज प्लस आर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे C H A R M A P और ओके करेंगे तो ये आपके पास विंडोज़ का करेक्टर मैप आ चुका है। यहाँ पर आप कोई भी जो स्पेशल करेक्टर होता है उसको आप यूज कर सकते हैं विंडोज़ के किसी भी एप्लीकेशन में, चाहे वो एम एस वर्ड हो, एम एस एक्सेल हो या कोई भी और एप्लीकेशन। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट कमांड की ओर जो कि है क्लीन एम जी आर यानी क्लीन मैनेजर। इस कमांड के थ्रू आप विंडोज़ के डिस्क क्लीन अप विजार्ड को ओपन कर सकते हैं डायरेक्टली। यहाँ पर आप सी ड्राइव को या जो भी और ड्राइव हैं आपके कंप्यूटर में उनको क्लीन अप कर सकते हैं इजीली। चलते हैं अपनी नेक्स्ट कमांड की ओर जो कि यूज होगी आपके यूजर अकाउंट को कंट्रोल करने के लिए विंडोज प्लस आर और यहाँ पर आपको टाइप करना होगा कंट्रोल स्पेस यूजर पासवर्ड्स 2 और ओके करेंगे तो ये आपके पास यूजर अकाउंट्स का जहां पर सेटिंग करते हैं ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहां से आप किसी भी यूजर की प्रॉपर्टीज को चेक कर सकते हैं, उसकी ग्रुप को चेंज कर सकते हैं, उसका पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। एडवांस में जाके यहाँ से एडवांस में जाएंगे तो यहाँ से ये लोकल यूजर एंड ग्रुप्स का जो विंडो है वो ओपन हो जाएगा। इस विंडो को अगर आपको डायरेक्ट ओपन करना है तो एक और कमांड है, मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। फिर से चलते हैं विंडोज प्लस आर और यहाँ पर आपको टाइप करना होगा L U S R M G R dot M S C. Okay press करेंगे तो ये विंडो आपके पास डायरेक्ट खुल जाएगी, यानी लोकल यूजर मैनेजमेंट जहां से आप कर सकते हैं एडवांस लेवल पर, ये आप यहां से इसको मैनेज कर सकते हैं। एक और कमांड है जिसके थ्रू आप अपने विंडोज कंप्यूटर के यूजर मैनेजमेंट को ओपन कर सकते हैं। फिर से आप चलते हैं विंडोज प्लस आर और यहाँ पर आप टाइप करेंगे एन ई टी यानी net P L W I Z यानी नेट पी एल विज।
ओके प्रेस करेंगे तो ये फिर से आपके पास यूजर अकाउंट्स जहां से आप हैंडल कर सकते हैं वो विंडो ओपन हो गई है। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट कमांड की ओर, जो कि आपकी विंडोज की डिफॉल्ट एप्लीकेशन को ओपन करने के लिए यूज होगी। तो फिर से वही विंडोज प्लस आर और यहाँ पर इस बार आपको टाइप करना होगा कंप्यूटर डिफॉल्ट्स। ओके करेंगे और ये देखिए आप डायरेक्ट उस विंडो पर आ गए जहां से आप विंडोज के डिफॉल्ट एप्लीकेशन को चेंज या सेट कर सकते हैं। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट कमांड की ओर, विंडोज प्लस आर और यहाँ पर इस बार आपको टाइप करना है सी टी ट्यून और ओके प्रेस करेंगे। यहाँ से आपके पास क्लियर टाइप टेक्स्ट ट्यूनर का विजार्ड ओपन हो चुका है, यानी ये उन लोगों के लिए यूजफुल है जिनको स्क्रीन पर टेक्स्ट पढ़ने में या टेक्स्ट को देखने में कोई इशू आ रहा हो। यहाँ से उस विजार्ड के थ्रू वो अपने स्क्रीन के टेक्स्ट साइज को या टेक्स्ट के फॉन्ट को या टेक्स्ट के डेंसिटी को चेंज कर सकते हैं। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट कमांड की ओर, जो कि है डी एक्स डियाग यानी D X D I A G और ओके प्रेस करेंगे, यस पर क्लिक करेंगे। ये आ गई आपके डायरेक्ट एक्स डायग्नोस्टिक टूल। यहाँ से आप अपने कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन को चेक कर सकते हैं, यानी कंप्यूटर का नाम क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, बिल्ड कौन सी है, कितने बिट की है, लैंग्वेज कौन सी आपने चूज कर रखी है, सिस्टम मैन्युफैक्चरिंग कौन सा है, मदरबोर्ड का मॉडल क्या है, बायोस का वर्जन क्या है, प्रोसेसर कौन सा लगा हुआ है, मेमोरी कितनी लगी हुई है, पेज फाइल कितनी आपने डेलीगेट कर रखी है और डायरेक्ट एक्स का वर्जन आपके पास कौन सा है, डिस्प्ले आप कौन सा यूज कर रहे हैं, ग्राफिक का ड्राइवर कौन सा है, कोई भी इंफॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट कमांड की ओर। नेक्स्ट कमांड है हमारी disk M G M T dot M S C. Disk M G M T dot M S C से आप डिस्क मैनेजमेंट ओपन कर सकते हैं। यहाँ से आप अपने कंप्यूटर की जितनी भी ड्राइव्स हैं उनको मैनेज कर सकते हैं, उनके पार्टीशन को मैनेज कर सकते हैं। चलते हैं अपनी नेक्स्ट कमांड की ओर, जो कि है M S config. M S config से आप सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन विजार्ड को ओपन कर सकते हैं। यहाँ से आप अपने कंप्यूटर के स्टार्टअप को चेंज कर सकते हैं, यानी कि बाय डिफॉल्ट ये नॉर्मल स्टार्टअप पे आपका चेक लगा होगा। यहाँ से आप डायग्नोस्टिक स्टार्टअप को भी चूज कर सकते हैं। नेक्स्ट टाइम आपका कंप्यूटर जब भी स्टार्ट होगा तो डायग्नोस्टिक मोड में स्टार्ट होगा या सेलेक्टिव स्टार्टअप में आप कर सकते हैं। केवल सिस्टम की जो बेसिक सर्विसेज हैं वो ही ऑन हो, लोड स्टार्टअप आइटम उनको आप चूज कर सकते हैं। ओरिजिनल बूट कॉन्फ़िगरेशन जो, जो फाइल थी वो आप डिफॉल्ट सेट कर सकते हैं। यहाँ से आप बूटिंग मेन्यू को चेंज कर सकते हैं। यहाँ से विंडोज़ के सर्विसेज को स्टार्ट स्टॉप कर सकते हैं, उनको डिसेबल कर सकते हैं। स्टार्टअप प्रोग्राम जो भी है वो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं और ये कुछ और टूल्स हैं, इनको भी आप यहाँ से लॉन्च कर सकते हैं। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट कमांड की ओर, जो कि है power C F G dot C P L. इस कमांड के थ्रू आप पावर ऑप्शन में डायरेक्टली आ जाएंगे और यहाँ से आप अपने कंप्यूटर के पावर प्लान को चेंज कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट कमांड की ओर, जो कि है पी एस आर ओपन। यहाँ से आप स्टेप रिकॉर्डर को ओपन कर सकते हैं डायरेक्टली। मैं आपको बता दूं आपकी जानकारी के लिए कि स्टेप रिकॉर्डर क्या करता है। सपोज करिए आप अपने कंप्यूटर की troubleshooting किसी थर्ड पर्सन से कराना चाहते हैं जो कि आपके कंप्यूटर पर अवेलेबल नहीं है या आपकी लोकेशन पर अवेलेबल नहीं है, तो आप अपने स्टेप रिकॉर्डर को ऑन करके आप बेसिक स्टेप आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट कमांड की ओर, जो कि है win V E R, W I N V E R, enter press करेंगे तो यहाँ से आप अपने विंडोज़ के वर्जन को चेक कर सकते हैं। जैसे मेरे केस में वर्जन 23 एस टू Windows 11 का ये यूज हो रहा है। ओएस का बिल्ड कौन सा है वो भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। कौन सी विंडो यूज कर रहे हैं, Windows 11 pro operating system मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट कमांड की ओर। बहुत बार क्या होता है कि आपके नेटवर्क एडॉप्टर में यानी कि लैन कार्ड में या वाईफाई में कोई इशू आ जाता है, तो उसके लिए आपको एक कमांड मैं बता रहा हूँ, N C P A dot C P L enter press करेंगे तो यहाँ पर आपके कंप्यूटर में जितने भी नेटवर्क कार्ड लगे हुए हैं, चाहे वो लैन कार्ड लगा हुआ है चाहे वाईफाई कार्ड लगा हुआ है, वो यहाँ पर आपको शो हो जाएगा और यहाँ से उनकी आप troubleshootting या सेटिंग कर सकते हैं। चलते हैं अब अपनी नेक्स्ट कमांड की ओर। आप अपने कंप्यूटर के टाइम एंड डेट को चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए एक शॉर्टकट कमांड है Windows plus R time date dot C P L, okay press करेंगे। यहाँ से आपका डेट एंड टाइम का जो विंडो है वो ओपन हो जाएगी। यहाँ से अपने कंप्यूटर के टाइम एंड डेट को आप सेट कर सकते हैं, टाइम जोन को भी चेंज कर सकते हैं और आप अपने कंप्यूटर के टाइम को और डेट को इंटरनेट से भी सिंक कर सकते हैं। चलते हैं अपनी नेक्स्ट कमांड की ओर, जो कि है app biz dot C P L. यहाँ से आप अपने कंप्यूटर के ऐड रिमूव प्रोग्राम को डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। ये आपका प्रोग्राम एंड फीचर्स वाली विंडो आपकी ओपन हो चुकी है। यहाँ से आप अपने इंस्टॉल्ड प्रोग्राम को अनइंस्टॉल कर सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं या फिर कोई भी विंडोज़ के फीचर्स को टर्न ऑफ या ऑन कर सकते हैं। अगर आपको अपना कंट्रोल पैनल डायरेक्ट ओपन करना है तो विंडोज़ प्लस आर और यहाँ पर आपको टाइप करना है कंट्रोल, ओके प्रेस करेंगे, सीधे आपके पास कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा। इसके अलावा एक और मैं आपको एक शॉर्टकट कमांड और बता रहा हूं। अगर आपको अपने कंप्यूटर की फायरवॉल ओपन करनी है तो Windows plus R firewall dot C P L ओके प्रेस करेंगे तो आपकी कंप्यूटर की फायरवॉल डायरेक्ट ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी विंडोज़ में यूज होने वाली कुछ रन कमांड जिनका यूज करके आप अपने डेली रूटीन के Productivity को और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। आई होप दोस्तों ये कमांड्स आपको पसंद आई होंगी और ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। तो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।